स्वागत है आप सभी का Individual Study में। अभी अयोध्या में राम मंदिर के भूमि पूजन समारोह का लेकर एक बात काफ़ी ज़्यादा खबरों में थी और वह थी टाइम कैप्सूल। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि टाइम कैप्सूल क्या है। एक बात काफ़ी ज़्यादा अभी बोली जा रही थी कि अयोध्या में जो राम मंदिर का भूमि पूजन समारोह चल रहा है, वहाँ पे टाइम कैप्सूल को भूमि के अंदर दफन किया जा रहा है। तो वही हम जानेंगे कि इस बात में कितनी सच्चाई है, साथ ही टाइम कैप्सूल क्या है, इसके महत्व क्या है, आलोचक क्यों इसके कई आलोचनात्मक बात इसके बारे में कहे हैं, साथ ही इसके अन्य महत्व एवं निष्कर्ष को भी जानेंगे। तो चलिए, जैसा कि आप यहाँ पे स्पष्ट रूप से पहले देख रहे होंगे कि देखिए, ये राम मंदिर के जो देखिए श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र की तरफ से एक ट्वीट आया था किनके द्वारा, तो देखिए जनरल सेक्रेटरी जो है वहाँ के श्री चंपत राय। तो इस बात के खंडन किया गया था कि वहाँ पे कोई राम मंदिर में किसी भी प्रकार की टाइम कैप्सूल को दफन नहीं किया जा रहा है। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, बताया जा रहा है कि some news items are being circulated which suggested that a time capsule will be placed beneath the temple construction site in Ayodhya, any such news is fake. तो देखिए बताया जा रहा है, इनके द्वारा कहा गया कि ऐसा एक मामला काफ़ी ज़्यादा अभी सर्कुलेट हो रहा है न्यूज़ में और कहा जा रहा है कि अयोध्या के परिसर में एक टाइम कैप्सूल को दफन किया जा रहा है। तो वो सारा जो बात अभी बताया जा रहा है न्यूज़ में वो क्या है, तो वो फेक है। तो यह किनके द्वारा कहा गया, तो देख सकते हैं अयोध्या परिसर जो तीर्थ क्षेत्र है उसके जो जनरल सेक्रेटरी हैं उन्हीं के द्वारा कहा गया है, श्री चंपत राय के द्वारा। अब चलिए हम जानते हैं कि टाइम कैप्सूल होता क्या है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे टाइम कैप्सूल, इसे हिंदी में हम क्या कहते हैं, काल पात्र भी कहते हैं। इसके बारे में बताया जा रहा है कि टाइम कैप्सूल एक कंटेनर की तरह होता है जो विशिष्ट सामग्री से बना होता है। टाइम कैप्सूल हर तरह के मौसम का सामना करने में सक्षम होता है। उसे ज़मीन के अंदर काफ़ी गहराई में दफनाया जाता है। काफ़ी गहराई में होने के बावजूद भी हजारों सालों तक ना तो उसको कोई नुकसान पहुंचता है और ना ही वह सड़ता गलता है। तो ये सारे टाइम कैप्सूल के बारे में विशेषताएं हैं। साथ ही यहाँ पे देख सकते हैं कि टाइम कैप्सूल की और ज़रूरतें को, जैसा कि देखिए यहाँ पे बताया गया है कि टाइम कैप्सूल को दफनाने का उद्देश्य किसी समाज, काल या देश के इतिहास को सुरक्षित रखना होता है, ताकि भविष्य की पीढ़ी को किसी खास युग, समाज और देश के बारे में जानने को मदद मिले। अब चलिए इतनी बातें हम जाने तो थोड़ा देख लीजिए, यही है टाइम कैप्सूल का चित्र। इसी के अंतर्गत वे सारे दस्तावेज को रखे जाते हैं जो हजारों साल तक क्या रहते हैं, तो सुरक्षित रहते हैं। वे किसी भी प्रकार का मौसम हो या वहाँ पे पानी की कुछ रिसाव हो एवं अन्य कोई चीज़ भी हो, उससे इसके अंदर रखे, चाहे वो नक्शा हो या इसके अलावा कुछ अन्य चीज़ भी हो, तो वे ख़त्म नहीं होता है, जो कि आगे जाके जो भावी पीढ़ी है हमारे आने वाले, उनको तत्कालीन समय के बारे में एक जानकारी देता है। तो यही बात अभी राम मंदिर के बारे में कहा जा रहा था, लेकिन राम मंदिर में इस प्रकार का अभी किसी भी प्रकार का टाइम कैप्सूल को वहाँ पे दफन नहीं किया गया है, ऐसा कहा गया था राम मंदिर के जो क्षेत्र हैं, जो ट्रस्ट है, उन्हीं के द्वारा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, हम अन्य कुछ बातें जान लेते हैं, यहाँ से कुछ रोचक बातें भी आपको आज जानने को मिलेगा।
जैसा कि आपको पता होगा, भारत में टाइम कैप्सूल के हम कुछ उदाहरण को देख लेते हैं कि अभी राम मंदिर में तो अभी कहा गया कि वहाँ पे टाइम कैप्सूल को नहीं रखा गया है, लेकिन भारत में क्या कभी टाइम कैप्सूल देखा गया है तो उन सभी को हम आज देखेंगे। तो देखिए, भारत में टाइम कैप्सूल के कुछ उदाहरण है, जैसे कि लाल किला में टाइम कैप्सूल रखा गया था, लेकिन ये काफ़ी रोचक है, वापस से हज़ार साल तक रखा गया था कि हज़ार साल तक वह सुरक्षित रहेगा, लेकिन विपक्ष के सरकार के द्वारा उस टाइम कैप्सूल को निकाल दिया गया था। तो हम ये भी जानेंगे। आईआईटी कानपुर में भी टाइम कैप्सूल रखा गया है। इसके अलावा अन्य टाइम कैप्सूल जो भारत में है वो आप देख सकते हैं। जो साउथ मुंबई है उसके एक स्कूल है, वहाँ पे एक टाइम कैप्सूल रखा गया था, अलेक्जेंडर गर्ल्स इंग्लिश इंस्टीट्यूट। साथ ही में जो लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी है जलंधर के पंजाब के जलंधर में, वहाँ भी एक प्रकार का टाइम कैप्सूल रखा गया है। साथ ही महात्मा मंदिर गांधीनगर, जो गुजरात के गांधीनगर में महात्मा मंदिर है, वहाँ भी टाइम कैप्सूल रखा गया। तो चलिए आज का जो रोचक है वो है लाल मंदिर का टाइम कैप्सूल। तो हम इसके सॉरी लाल किला का टाइम कैप्सूल, तो इसके बारे में हम थोड़ा डिटेल में जानेंगे। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो लाल किला में टाइम कैप्सूल के बारे में चलिए थोड़ा हम जानते हैं। तो देखिए, लाल किला में जो टाइम कैप्सूल यानी कि काल पात्र किसके द्वारा रखा गया था, तो पहला ये प्रश्न बनता है कि इंदिरा गांधी जी के द्वारा रखा गया था, जो कि उस समय तत्कालीन प्रधानमंत्री थे। साथ ही में इसे कब रखा गया था, तो ये डेट 15 अगस्त 1972 को रखा गया था। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये रहा लाल किला, उसके परिसर में यहाँ पे टाइम कैप्सूल को रखा गया था। हालांकि इसको देखिए रखने का जो उद्देश्य था, देखिए it was scheduled to be opened after thousand year, तो हज़ार साल बाद इसको निकालने की बात की जा रही थी कि उस समय जो भविष्य जो हमारी पीढ़ी होगी वो भी इस प्रकार के इतिहास को देखेंगे लाल किला के बारे में इस या अन्य जो इतिहास इसमें बताया गया। लेकिन मात्र पाँच साल, अगले पाँच साल के बाद यानी कि 1977 में इसे निकाल दिया गया था। तो जो वो हम समझेंगे कि क्यों निकाला गया था, तो चलिए उसको हम थोड़ा डिटेल में समझते हैं। तो जैसा कि देखिए लाल किला के जो टाइम कैप्सूल है उस पर जो विवाद है उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है कि कांग्रेस सरकार ने उस समय जहाँ टाइम कैप्सूल को आज़ादी के 25 वर्षों बाद, हमारा देश उन्नीस सौ सैंतालीस में क्या हुआ तो अंग्रेजों से स्वतंत्र हुआ और 1972 में इसे निकाल दिया गया इस टाइम कैप्सूल को, यानी कि उसके अंतर्गत हमारे सॉरी 1972 में वहाँ पे टाइम कैप्सूल को दफन किया गया। तो आप समझ सकते हैं कि लगभग 25 वर्ष का समय था उस समय तक। तो कांग्रेस उस समय बता रही थी कि ये जो टाइम कैप्सूल वहाँ पे रखा गया है उसका उद्देश्य ये है कि जो जो 25 वर्षों में देश की जो उपलब्धि प्राप्त हुई है, संघर्ष की कहानी है, उन सभी को पांडुलिपि के माध्यम से सारे जो डॉक्यूमेंट्स हैं उसको इस काल पात्र में रखे गए हैं। वहीं विपक्ष का क्या कहना था, तो विपक्षी जितने भी पार्टी थे उनका कहना था कि जो कांग्रेस है अर्थात इंदिरा की जो सरकार है वह टाइम कैप्सूल में अपना और नेहरू गांधी परिवार का महिमा मंडल किया है, यानी अपनी खुद बड़ाई किया गया है अपने ही परिवारों को और उसे बढ़ा चढ़ाकर काफ़ी ज़्यादा बताया गया है। तो इसी को लेकर विपक्ष का काफ़ी ज़्यादा इसके प्रति रोष था। तो आप समझ सकते हैं कि जनता पार्टी ने चुनाव से पहले यह मुद्दा भी बना दिया दिया था कि अगर हम सरकार में आते हैं, हम चुन कर आते हैं, तो जो लाल किला के अंतर अंतर्गत या परिसर में जो अभी टाइम कैप्सूल रखा गया है उसे हम खोद कर निकालेंगे और देखेंगे कि उसमें क्या लिखा हुआ। और पुनः ऐसा होता ही है, उन्नीस सौ सतहत्तर में मोरारजी देसाई के नेतृत्व में जनता पार्टी आती है और देखिए सरकार के गठन के कुछ दिनों बाद ही टाइम कैप्सूल को निकाला जाता है, लेकिन जनता पार्टी की सरकार इस बात का खुलासा नहीं करती है कि उस टाइम कैप्सूल में क्या था। और दोस्तों ये भी जानिए कि फिलहाल अभी तक उसके बारे में कुछ नहीं बताया गया है कि उस टाइम कैप्सूल में कांग्रेस के द्वारा क्या वहाँ पे लिखा गया था, क्या संजो के रखा गया था। तो ये देखिए यही है मोरारजी देसाई, इनके द्वारा ही टाइम कैप्सूल को निकाल दिया गया था। अब चलिए हम जानते हैं कि जो टाइम कैप्सूल है उसका महत्व क्या है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि टाइम कैप्सूल का उपयोग क्या किया जा सकता है, तो यह इसके बारे में बताया जा रहा है कि टाइम कैप्सूल का उपयोग भविष्य की पीढ़ियों को, इसके बारे में देखिए क्या आ, कहा जा रहा है कि जो भविष्य में हमारे पीढ़ी हैं उनको देखिए यहाँ से काफ़ी ज़्यादा मदद मिल सकती है। वो संचार स्थापित कर सकते हैं पुराने जो तत्कालीन समय है उसको लेकर जो भविष्य में बाद के समय में होगा उससे। साथ ही टाइम कैप्सूल भविष्य के पुरातत्वविदों, जो बाद में हमारे जितने भी पुरातत्वविद होंगे, मानव विज्ञानी होंगे, साथ ही इतिहासकार होंगे, उनको अतीत की मानव सभ्यता के बारे में जानकारी प्राप्त करने में मदद मिल सकती है टाइम कैप्सूल का। तो ये आपको जानना, ये दोनों टाइम कैप्सूल का महत्व है। एवं आपको ये भी जानना है कि टाइम कैप्सूल की आलोचना की क्यों की जाती है। तो देखिए आलोचना का ही परिणाम था जिसके अंतर्गत मोरारजी देसाई ने इंदिरा गांधी के द्वारा जो लाल किला में रखा गया था टाइम कैप्सूल उसको निकाल दिया गया था। तो चलिए हम थोड़ा आलोचना यानी जो इसके प्रति जो क्रिटिसाइज होता है उसे भी हम देख लेते हैं। तो देखिए आलोचना के अंतर्गत बताया गया है कि कुछ इतिहासकारों का मानना है कि यह अनिवार्य रूप से एक व्यक्तिपरक अभ्यास है जिसे वर्तमान में महिमा मंडल के रूप में पेश किया जाता है। इसके अंतर्गत कहा जा रहा है कि जो वर्तमान में जो सरकार रहती है अपने आप को बढ़ा चढ़ाकर उस क्योंकि सरकार के अंतर्गत में ही सारा चीज़ होता है तो वह अपने बारे में सारे चीज़ बढ़ा चढ़ाकर उसमें लिख देती है, जो कि इतिहास या उस समय के जितने भी चीज़ हैं उससे खिलवाड़ होता है और बाद में पुनः जो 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 प्रॉपर संदेश जाना चाहिए वो नहीं जाता। साथ ही टाइम कैप्सूल में पर्याप्त जानकारी का अभाव होता है। साथ ही कई स्थानों से प्राप्त टाइम कैप्सूल में उस समय को लोगों के बारे में बहुत कम जानकारी मिलती है। अभी भी बहुत सारे टाइम कैप्सूल देखने को मिले हैं, अगर आप इसे और डिटेल में पढ़िएगा तो, लेकिन उसमें उस व्यक्ति, उस समाज, समाज के लोगों के बारे में नहीं मिलता है, ज़्यादातर राजा के बारे में, उनके परिवार के बारे में ही इस प्रकार की चीज़ों को देखने को मिलती है। इसलिए काफ़ी ज़्यादा जो आलोचक हैं इसकी क्या करते हैं तो आलोचना करते हैं। अब चलिए अंत में हम जानते हैं कि निष्कर्ष क्या निकलता है कि टाइम कैप्सूल के क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि टाइम कैप्सूल इतिहास को दर्शाने का एक मान्य तरीका नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि टाइम कैप्सूल में रखे जाने वाले दस्तावेज़ों का प्रमाणन नहीं किया जाता। अगर जितने भी दस्तावेज़ टाइम कैप्सूल में रखा जाते हैं उसको उचित रूप से प्रमाण किया जाए, सभी के देख रेख में हो, तो एक ये अच्छा साबित हो सकता है। लेकिन जो भी सरकार रहती है अपने ही सुविधा के लिए, अपने क्या कह सकते हैं, महिमा मंडन के के लिए, अपनी बड़ाई के लिए खुद उस प्रकार का जो टाइम कैप्सूल है उसको दफन कर देती है, तो ये सही नहीं है। साथ ही अंत अतः टाइम कैप्सूल में प्रदान की जाने वाली जानकारी को अन्य स्रोतों को सत्यापित किया जाना चाहिए। अगर इसे प्रॉपर रूप से सत्यापित किया जाता है तो ये आगे चलकर काफ़ी ज़्यादा अच्छा साबित हो सकता है। तो ये निष्कर्ष होता है। तो आप अब तक टाइम कैप्सूल के बारे में डिटेल समझ गए होंगे। चलिए, वीडियो अच्छा लगा होगा प्लीज़ इसे लाइक करें और आगे शेयर भी करें। धन्यवाद।